नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है। हमारी ये जो श्रृंखला है उसमें हम बात कर रहे हैं कि आत्मलोक की जो दुनिया है वो आखिर किस तरीके से है और उसके साथ साथ आत्मलोक में आखिर मतलब आत्माएँ क्या करती है, इसके बारे में हम चर्चा कर रहे हैं। आज का जो हमारा विषय है वो है अकेलापन का। एक इंसान के रूप में हम बहुत बार दुखी हो जाते हैं, हमारे जीवन में कुछ संघर्ष भरा जीवन हो तो उसमें हम दुखी हो जाएंगे, कोई दुख हमारे जीवन में आया था उसमें हम दुखी हो जाएंगे। और ज़्यादातर दुखी लोगों का मतलब मैं अपने आप से कह रहा हूँ कि मतलब दुखी जो लोग होते हैं वो थोड़े से अकेले में रहना की कोशिश करेंगे कि बाबा थोड़ा सा वक्त मुझे अपने आप को दो, मुझे थोड़ा सा अलग रहना है दुनिया से। तो इस तरीके से हमें बहुत बार लगता है। लेकिन अगर हम आत्मा के स्वरूप में देखें, जिनको आत्मलोक के बारे में थोड़ी बहुत मतलब जानकारी है, वो मतलब उन्होंने अब तक यही सुना होगा कि वहाँ पर हमारे अपने लोग हमारे साथ होंगे, उच्च भली आत्माएँ हमारे साथ होंगी, हमारी मार्गदर्शक आत्माएँ हमारे साथ होगी, हमें वहाँ पर ऐसा मतलब डरने की ज़रूरत नहीं है। लेकिन फिर भी मतलब किसी के मन में ये सवाल आया कि फिर भी आत्मा को भी कभी समझो लगे दिल से कि मैं थोड़ा सा अकेलेपन में रहना चाहती हूँ, मैं थोड़ा सा, हाँ मेरे अपने यहाँ पर है और मैं यहाँ पर दुखी भी नहीं हूँ, लेकिन फिर भी एक थोड़ा सा वक्त मुझे अपने आप को निकालना है या फिर मुझे सबसे मतलब थोड़ा सा अलग करके थोड़ा सा वहाँ पर जीना है। तो इस तरीके से केस में मतलब ऐसे अगर वहाँ पर कोई किसी की इच्छा हो तो ऐसे वक्त में आखिर वहाँ पर क्या होता है, इसके बारे में हम जानने की कोशिश करेंगे। तो इसके बारे में जे डी गोयल जी ने मतलब बहुत ही अच्छे से उन्होंने इस पर रिसर्च किया था, तो उन्होंने भी इसके बारे में बहुत अच्छे से कहा है। और डॉक्टर माइकल न्यूटन जी और डॉक्टर रेमंड मूडी जी, इन्होंने भी मतलब बहुत अच्छे से इस पर प्रकाश डाला है। वो हमसे ये कहते हैं कि बहुत सारी आत्माएं इस तरीके से कहती है कि अगर उनकी इच्छा हो मतलब जैसे एकांत में रहना, अकेले में ही थोड़ी देर के लिए या फिर कुछ वक्त के लिए, तो ऐसे वक्त में उनको ब-, उच्च बली जो आत्माएं होती है वो उनको कहती है कि हाँ आपको जिस तरीके से रहना है उस तरीके से दुनिया में हम चाहे तो आपको भेज सकते हैं, या फिर अगर आपको किसी दुनिया में जाना है, किसी मतलब दुनिया में मतलब किसी एक ग्रह में भी जाना है, तो ऐसे वक्त में उनको उसकी परवानगी दी जाती है, उसकी मतलब इजाज़त कभी-कभी दी जाती है। एक आत्मा ने दोस्तों डॉक्टर बैनविज जी को इस तरीके से कहा था कि वो कभी-कभी मतलब पृथ्वी पर भी एकांत के लिए आती है। जैसे उसने ये कहा था कि डॉक्टर माइकल न्यूटन जी को शायद कहा था ये कि वो पृथ्वी पर जब आती थी तब उसने ये कहा था कि पृथ्वी के जो समंदर है, जो बीचेस है, वो उसको बहुत ही अच्छा सा लगता था समंदर के किनारे, और वहाँ पर वो कभी-कभी एक एकांत के लिए, एक शांति के लिए वहाँ पर आती थी। तब डॉक्टर माइकल न्यूटन जी ने उसको ये पूछा था कि मैं समझो तुम वहाँ पर शांति से बैठे हो समंदर की रेत में और मैं तुम्हारे पीछे से तुम्हें देखूँ तो मुझे क्या दिखेगा। तब उसने कहा कि आपको कुछ भी नहीं दिखेगा, मैं पूरी तरीके से पारदर्शी हूँ। यहाँ पर हमें इस बात का ख्याल रखना पड़ता है कि किसी इंसान को हमारे मतलब हमारे रहने का वहाँ पर एहसास ना हो, क्योंकि वो हमसे डर जाएंगे अचानक, इसलिए मतलब ये थोड़ी सी खबरदारी उनको लेनी पड़ती है, ऐसे उसने कहा था। और डॉक्टर बैनविज जी को दोस्तों एक आत्मा ने मतलब एक इंसान ने जब उसका पीएलआर चल रहा था तब उसने इस तरीके से कहा था कि आत्मा के स्वरूप में उस इंसान को मतलब उस आत्मा को दोस्तों एक बार एक अलग ग्रह पर भेजा गया था। मतलब इसने ही कहा था कि वहाँ पर मुझे भेजो। उस ग्रह के बारे में उस इंसान ने ये कहा था, उसकी आत्मा ने, कि वहाँ पर मतलब जैसे सुंदर सुंदर समंदर थे, सुंदर सुंदर झरने थे और वो ऐसा मतलब ऐसा ग्रह था दोस्तों कि जहाँ पर इंसानों की मतलब प्रजाति नहीं थी। बस उन आत्माओं को कुछ वक्त मतलब एकांत में अगर गुजारना हो तो वो वहाँ पर अगर वहाँ पर जाने की उनकी इजाज़त उनको मिल जाए तो वहाँ पर कुछ लोग मतलब वहाँ पर कुछ देर वहाँ पर आराम से वो रह सकते हैं। तो इस तरीके से एकांत को अगर हम देखें तो इस तरीके से वहाँ पर होता है। लेकिन आत्मलोक की अगर हम बात करें कि आत्मलोक से कहीं जाना नहीं है, पृथ्वी पर भी या फिर और किसी ग्रह पर भी, फिर भी ऐसे आत्माएँ मतलब एकांत के लिए एक ऐसे मतलब एक निसर्ग का निर्माण खुद कर सकती है, एक ऐसे वातावरण का निर्माण वहाँ पर वो खुद कर सकती है जहाँ पर वो बहुत ही अच्छे से मतलब अपनी ज़िंदगी थोड़ा सा एक एकांत में बिता सकती है। कुछ लोग एकांत इसलिए भी प्रिय मतलब होता है उनके कि नहीं कुछ नया कुछ उनको करना होता है या फिर उनको अब जीवन में किस तरीके से आगे बढ़ना है उसके बारे में सोच विचार करना है, अंतर्मुख होकर मतलब खुद के बारे में सोचना है कि मैं आगे क्या करूँ। तो ऐसे वक्त में भी उनको मतलब इसकी इजाज़त दी जाती है दोस्तों कि वो मतलब इस तरीके से अपने जीवन में आगे बढ़ सकती है। तो इस तरीके से आत्मलोक की अगर हम बात करें तो पृथ्वी पर ज़्यादातर दुख की वजह से इंसान मतलब एकांत प्रिय हो जाता है। ज़्यादातर कुछ लोग सुख की वजह से भी होते हैं, नहीं ऐसा नहीं, लेकिन ज़्यादातर दुख की वजह से देखा गया है कि थोड़े से एकांत में मैं जीव। लेकिन आत्मलोक में अगर आपके दिल से इच्छा होगी तो हम मतलब जब तक चाहे तब एकांत में वहाँ पर ये कर सकते हैं। बाद में हम फिर से अपने मतलब जो हमारा आत्मलोक का परिवार होगा वहाँ पर मतलब उनके साथ बहुत ही अच्छी ज़िंदगी बिता सकते हैं। फिर भी उसके साथ उसके बाद भी हमें थोड़ा सा वक्त चाहिए एकांत में कुछ सीखने के लिए, तो उसके लिए भी हमें इजाज़त दी जाएगी। मतलब क्या है कि आत्मलोक की अगर दुनिया की बात करें तो वहाँ पर दोस्तों हमारी दिल की दिल से जो इच्छा होगी, दिल से मैं जो चाहता हूँ उसको हमेशा मान सम्मान दिया जाएगा। तो इस तरीके से वहाँ पर दुनिया होगी दोस्तों। तो दोस्तों इस तरीके से मतलब जो एकांतपन है वो पृथ्वी पर ही नहीं बल्कि आत्मलोक में आत्माओं को भी इच्छा होती है कि वो थोड़े से एकांत में जिए, तो वहाँ पर उनके साथ इस तरीके से चीज़ें होती है दोस्तों। तो दोस्तों हम अपने अगली वीडियो में किसी नए विषय को लेकर मिलेंगे। तब तक आप अपना अपने परिवार का ख्याल रखना। आपका बहुत बहुत धन्यवाद। ज़िंदगी की रोशनी ये एक कंसल्टेंसी है जो ऐसे लोगों को मदद करने की कोशिश करती है जिन्होंने किसी अपने को खोया है या फिर जो लोग अपने जीवन में बहुत ही ज़्यादा दुखी है। जो लोग इस संस्था के साथ जुड़ते हैं उन्हें पास्ट लाइफ रिग्रेशन की ऑडियोज़ भेजी जाएगी, जिससे घर बैठे वह पास्ट लाइफ रिग्रेशन का अभ्यास कर सकते हैं और उन्हें पाँच मेडिटेशन ध्यान की भी ऑडियोज़ भेजी जाएगी और इसके साथ साथ उन्हें पीडीएफ किताबें भेजी जाएंगी जो हिंदी और अंग्रेज़ी में है, जो मोबाइल पर या फिर लैपटॉप पर आप उसे पढ़ सकते हैं और दस ऑडियो बुक्स भी आपको भेजी जाएंगी। तो दोस्तों अगर आप इस संस्था के साथ जुड़ना चाहते हैं तो कृपया इस नंबर पे व्हाट्सएप मैसेज करें। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।